हेलो फ्रेंग्स दोस्तों पुरुषों को अपनी दाड़ी के खुर्दुरे होने का ऐसा सबसे ज्यादा या तो तब होता है जब वो अपनी लब्द मन को किस करने वाले होते हैं और उनकी दाड़ी उनकी गालों पर चुप जाती है या फिर अगर वो अपने बच्चों को किस करने होते हैं और उनकी दाड़ी उनके बच्चों के गालों पर चुप जाती है तब एकदम से बच्चे कह देते हैं कि बापा आपकी दाड़ी हमें चुपती है उस समय पुरुषों को ऐसा लगता है कि उनकी दाड़ी को ज्यादा ह सकते हैं और वो कोई ना कोई न उसका ज़रूर ढूंड ले लगते हैं ताकि वो अपने शेविंग के स्टाइल को भी कॉंप्लिमेंट कर सके और उनकी दाड़ी थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाए आए जानते हैं कुरुशो की दाड़ी को मुलाइं बनाने के कुछ आसान से तरीके इए. टिप नमबर टू है कंडिशनल. बालों को सूर साफ बनाने के लिए हम शैंपू के बाद कंडिशनल का इस्तिमाज जरूर करते हैं. ठिक उसी तरीके से अपनी दाड़ी पर शैंपू लगाने के बाद कंडीशनर लगाना ना भूलें टिप नमबर 3 है फेस वाश जब भी हम फेस वाश का इस्तिमार करते हैं तो चहरे की गंदगी साफ हो जाती है कई बाल हमारी दाड़ी के अंदर धूर मिट्टी के कंड जमा होने की वज़े से भी चुपना स्टार्ट हो जाती है इसलिए जब भी फेस वाश करें तो अपनी दाड़ी पर भी फेस वाश लगाकर अच्छे तरीके से चहरे को वाश करें टिप नमबर 4 है अपनी दाड़ी को ट्रिम करना समय समय पर अपनी दाड़ी को ट्रिम जरूर कर लें क्योंकि बड़े हुए बाल काफी ज्यादा चुपने लगते हैं इसलिए हर सही समय पर अपने दाड़ी के बालों को ट्रिम करने ऐसा करना भी उन्हें मुलायम बनाने के लिए काफी अच्छा आप्शन है सो दोस्तों ये है आसान से तरीके पुर्शों की दाड़ी को मुलायम बनाने के लिए इन्हें जरूर फॉलो करी मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिब वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए